Welcome मित्रों, आज दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Dinesh Rajvanse पर। मित्रों आज फिर मैं अपना वो कड़ी जो छूट गई थी बीच में, UPTET practice set चल रहा था तैंतालीसवां, दोस्तों उसके आगे कड़ी प्रारंभ करेंगे चवालीस पार्ट। दोस्तों यूपीटेट ईवीएस का 44 पार्ट लेकर हाजिर हूं दोस्तों। उसमें भी क्वेश्चन चल रहे थे, इसमें भी दोस्तों क्वेश्चन चलेंगे और देखेंगे एक एक करके प्रश्न, पहले प्रश्न में क्या है, दूसरे में क्या है, और चारों विकल्प पर फोकस करेंगे। अब दोस्तों एक क्वेश्चन के साथ आपके चार क्वेश्चन तैयार होने चाहिए। क्लियर दोस्तों? तो नोट करने का प्रक्रिया आप शुरू कर दीजिए, कॉपी पेन लेकर के तैयार हो जाइए फटाफट और लगाइएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन पहला दोस्तों देखिए क्या कह रहा है, UPTET EVS ऊपर हेडिंग पड़ी हुई है दोस्तों, और ध्यान से उसका क्वेश्चन आप आंसर लगाएंगे। शीतकाल में पहला क्वेश्चन कह रहा है, शीतकाल में साइबेरियन सारस दिखाई देती है। जो दोस्तों शीतकाल में साइबेरियन सारस आते हैं रूस से, रूस में है साइबेरिया क्षेत्र, तो दोस्तों वहाँ से जो सारस आता है वो किस राष्ट्रीय उद्यान में आता है? बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, दचीगम राष्ट्रीय उद्यान या घाना पक्षी विहार। दोस्तों चारों विकल्पों को ध्यान से सोचिए, आंसर लगाइए। इसका आंसर है दोस्तों घाना पक्षी विहार, डी ऑप्शन, डी विकल्प दोस्तों सही है। इसके बारे में सुनिएगा, घाना पक्षी विहार आपका राजस्थान राज्य में है और दोस्तों इसको केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है मित्रों? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, ये लिखा है, इसी का नाम है मित्रों केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान राज्य में भरतपुर जिले में है, तो याद रखिएगा इसे। और दोस्तों ये 1985 से, कब से? 1985 से यूनेस्को की धरोहर है। यूनेस्को है जो विश्व विरासत सूची में शामिल है घाना पक्षी विहार। तो याद हो गया, साइबेरियन पक्षी है जो सारस है वो आता है घाना पक्षी विहार में, साइबेरिया से यात्रा करके आपके यहाँ प्रवास करता है। क्लियर? अब तीनों विकल्प को देखिएगा ध्यान से दोस्तों। पहला विकल्प है, पहला बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान। बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कहाँ पर है? ये आपका मुंबई महाराष्ट्र में है दोस्तों। तो याद रखिएगा मुंबई में जो राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान। इसी राष्ट्रीय उद्यान का नाम है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। याद रखिएगा दोस्तों बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान को। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों? मध्य प्रदेश में है। दचीगम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? जम्मू कश्मीर। क्लियर मित्रों? तो आपका पहले क्वेश्चन का चारों विकल्प क्लियर हो गए होंगे। दूसरे क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन है, विश्व मरुस्थलीकरण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? पाँच मई, पाँच जून, सत्रह जून, एक जुलाई। दोस्तों लगाइएगा इसका आंसर क्या है जल्दी से। इसका आंसर है सी ऑप्शन, सत्रह जून को दोस्तों विश्व मरुस्थलीकरण दिवस मनाया जाता है। कैसा? रोकथाम दिवस। मरुस्थल जो डेजर्ट हैं उनको कैसे रोका जाए वृद्धि होने से, दोस्तों इस जागरूकता के लिए सत्रह जून को विश्व मरुस्थलीकरण दिवस मनाया जाता है। क्लियर? आप बाकी विकल्प देखिएगा, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, एक जुलाई को क्या मनाया जाता है?
आपका वन महोत्सव दिवस, फॉरेस्ट, क्लियर, वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है।
तीसरा
क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन कहता है भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों? क्षेत्रफल के आधार पर होता है बड़ा, सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान या जिम कार्बेट। चारों विकल्प में से सही आंसर लगाइएगा जल्दी से मित्रों। इसका भी मैं क्लास में बता चुका हूँ, ए विकल्प सही है, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है क्षेत्रफल में। और हेमिस कहाँ पर है दोस्तों? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर राज्य में आपका हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है। और दोस्तों चारों विकल्प देखिएगा, मानस कहाँ पर है? मानस राष्ट्रीय उद्यान ये दोस्तों असम राज्य में, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड यूके, उत्तराखंड में है जिम कार्बेट। इसी राष्ट्रीय उद्यान का नाम था हैली नेशनल पार्क, जो 1936 में निर्माण किया गया था। कान्हा किसली दोस्तों मध्य प्रदेश में है। तो दोस्तों चारों विकल्प आपको याद हो जाने चाहिए, एक नंबर आता ही है यूपी टेट में राष्ट्रीय उद्यान से, क्लियर। चौथा क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब मनाया जाता है दोस्तों? ये अधिनियम है कुछ, वो भी रट लेने हैं दोस्तों। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब मनाया जाता है? उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ नब्बे या उन्नीस सौ छियासी? लगाइएगा इसका आंसर जल्दी से दोस्तों। चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा इसका दोस्तों? क्वेश्चन सही होगा ऑप्शन डी ऑप्शन। 1986 में आपका मनाया जाता है या अधिनियम लागू किया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में लागू किया गया था। दोस्तों आपके लिए सूचना है कि मैंने अपने चैनल पर यूपी एससीईआरटी बुक से एससीईआरटी जो बुक है गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश चलाती है पर्यावरण की, छः क्लास, सात क्लास और आठ, तीनों क्लास की उच्च प्राथमिक स्तर की बुक, उसका दोस्तों चैप्टर वाइज पहला पार्ट आज डाल दिया है, कल दूसरा आ जाएगा, तो वो भी वीडियो जा करके देख लीजिएगा। क्लियर दोस्तों? और वहाँ से पीडीएफ भी वो डाउनलोड कर लीजिए, तो चैप्टर वाइज आपकी बुक भी तैयार हो जाएगी अगर आपको बुक नहीं मिली है तो। अगला क्वेश्चन दोस्तों पांचवा, पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन बताइएगा, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित होगा? ग्रीन हाउस प्रभाव से, मॉन्ट्रियल की आबादी से, ओजोन परत के संरक्षण से, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर अभी आप पहचान गए होंगे, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो दोस्तों ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है, जो हमने वायुमंडल में C F C chlorofluorocarbon gas उत्सर्जित की है, उसने जाकर के ओजोन को हानि पहुंचाया। तो दोस्तों इस से बचाने के लिए, इस गैस में कमी करने के लिए एक समझौता हुआ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, किस नाम से जाना गया? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल समझौता। तो याद रखिएगा ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है आपका मॉन्ट्रियल समझौता। दोस्तों ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित, ग्रीन हाउस प्रभाव अलग है दोस्तों, और ग्रीन हाउस गैसों से संबंधित एक समझौता हुआ था Kyoto protocol. Kyoto protocol green house गैसों से संबंधित समझौता है, याद रखिएगा। और दोस्तों समझिए ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है। जब पृथ्वी में वायुमंडल में गैसों का एक आवरण बन जाता है, जैसे आपकी ये पृथ्वी है, देखिएगा ये आपकी अर्थ है, इसके चारों ओर एक गैसों का वायु आवरण बन जाएगा। तो दोस्तों ये आवरण पृथ्वी से वापस जाने वाली दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण को नहीं जाने देगा। वापस से जो परावर्तित हो रहा है अर्थ से आपका दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण उसे नहीं निकलने देता है, जिससे वो रोक देता है और आपकी वायुमंडल का तापमान, पृथ्वी की सतह का तापमान बढ़ जाता है। जैसे बादल आ जाते हैं कभी-कभी वायुमंडल में तो आपकी उमस बढ़ जाती है, गर्मी, क्योंकि उसने आपकी हीट जो निकल रही थी उसको रोक दिया है। तो दोस्तों ये ग्रीन हाउस प्रभाव की तरह आपका पृथ्वी काम करता है, तो इसे कहा जाता है ग्रीन हाउस इफेक्ट। दोस्तों इसी इफेक्ट का हमने प्रयोग किया सर्दी या ठंडे इलाकों में, वो बनाए हमने क्या, ग्रीन हाउस घर, मीन्स एक कांच का घर, उसमें कुछ खेती, कुछ पेड़, कुछ सब्जियां उगाई, तो दोस्तों वो ग्रीन हाउस घर कहलाता है। क्लियर, जो सूर्य की रोशनी को आने तो देता है परंतु जाने नहीं देता है। अगला छठवां क्वेश्चन, किसे वैश्विक विरासत का वन कहा जाता है? कौन सा वन है जिसे वैश्विक विरासत का वन कहते हैं या माना जाता है? तो ए विकल्प ओडिशा के नंदनकानन वन को, असम के काजीरंगा वन को, या पश्चिम बंगाल के सुंदर वन, या डी विकल्प मध्य प्रदेश के सागौन वन को। तो दोस्तों इसका सही विकल्प लगाइएगा जल्दी से, कौन होगा इसका आंसर? तो दोस्तों ये है आपका जो पश्चिम बंगाल में सुंदरवन डेल्टा है, वहाँ जो वन है आपका सुंदरी वृक्ष की अधिकता, तो ये वन कहलाता है क्या? वैश्विक विरासत वन। सुंदरवन जो पश्चिम बंगाल में है उसके वनों को कहा जाता है क्या? वैश्विक विरासत वन। क्लियर। और एक याद रखिए मध्य प्रदेश में सागौन वन है सर्वाधिक। ओके मित्रों, चलेगा। अगला क्वेश्चन है आपका सातवां। सातवां क्वेश्चन कह रहा है हमारे देश में वन महोत्सव, हमारे देश में जो वन महोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? वन महोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? एक जुलाई, दस मार्च, सोलह सितंबर, एक दिसंबर। दोस्तों लगाइएगा इसका विकल्प कौन सा सही होगा। वन महोत्सव दिवस दोस्तों एक जुलाई को मनाया जाता है। फर्स्ट जुलाई को हमारे देश भारत में वन महोत्सव दिवस के रूप में मनाया जाता है, वन जुलाई को। क्लियर दोस्तों। 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है दोस्तों। 16 सितंबर 1985 को मॉन्ट्रियल समझौता हुआ था, इसी दिन इसलिए मनाने लगे ओजोन दिवस। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस। ओके, अगला आठवां क्वेश्चन, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान यूपी के किस जिले में स्थित है? मिर्जापुर, लखीमपुर खीरी, गोरखपुर या सोनभद्र? तो मित्रों ये भी आपको रटा है, इसका आंसर होगा बी विकल्प, लखीमपुर खीरी। लखीमपुर खीरी में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ओके मित्रों, चलेगा। अगला है, इसको ध्यान से रखिए दोस्तों, सोनभद्र को। सोनभद्र मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार चार राज्यों से सीमा लगाता है। उत्तर प्रदेश का ऐसा जिला है सोनभद्र जो चार राज्यों से सीमा साझा करता है। क्लियर। नौवां क्वेश्चन, नाइन क्वेश्चन कह रहा है पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? जो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है नेशनल पार्क, वो किस राज्य में स्थित है? मणिपुर, तमिलनाडु, ओडिशा या केरल? मित्रों बताइए इसका आंसर और लगाइए जल्दी से। इसका दोस्तों डी विकल्प सही होगा। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान केरल राज्य में स्थित है। केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम है। तमिलनाडु की चेन्नई राजधानी है, मणिपुर की इम्फाल है और उड़ीसा की दोस्तों भुवनेश्वर है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, संविधान की किस अनुसूची, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन से है ये, संविधान की किस अनुसूची में 22 भाषाओं का वर्णन मिलता है? संविधान में वर्तमान में दोस्तों 22 भाषाएं हैं, संविधान लागू हुआ था उस समय 14 भाषाएं थीं, याद रखिएगा वर्तमान में 22 हैं। तो ये 22 भाषाओं का वर्णन किस अनुसूची में? अनुसूची नंबर 2, अनुसूची 4, अनुसूची 6, अनुसूची 8। चारों विकल्प देख करके लगाइएगा आंसर जल्दी से दोस्तों। इसका आंसर है दोस्तों आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची में दोस्तों वर्तमान में संविधान में जो भाषाएं हैं वो 22 भाषाओं का वर्णन है दोस्तों। और सुनिएगा इसके बारे में, जो आठ भाषा आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं, पहले 14 थीं, 14 से दोस्तों कैसे 22 पहुंची ये थोड़ा कहानी सुन लीजिए दोस्तों। 21वां संविधान संशोधन, इकहत्तरवां संविधान संशोधन और बानवेवां संविधान संशोधन, 21, 71, 92, ये तीन संविधान संशोधन के तहत हमारे संविधान में क्रमशः भाषाएं जोड़ी गई। 21वें के तहत तीन भा, एक भाषा जोड़ी गई। 21वें संविधान संशोधन के तहत कौन सी भाषा जोड़ी गई? सिंधी भाषा जोड़ी गई, याद रखिएगा सिंधी। इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दोस्तों याद रखिएगा इकहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत तीन भाषाएं, कौन सा? नमक कोटेशन याद रखिएगा, नमक से नेपाली, माँ से मणिपुरी, का से कोंकणी, ये तीन भाषाएं जोड़ी गई थी इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। क्लियर। और जो दोस्तों बानवेवां संविधान संशोधन हुआ था, 92 अमेंडमेंट संविधान का, इसमें दोस्तों चार भाषाएं जोड़ी गई, कौन कौन सी? डोंगरी, दोस्तों लिख दें या आप लिख लेंगे, लिख लीजिएगा, समय ज़्यादा हो रहा है नहीं तो। डोंगरी, मैथिली, संथाली और बोडो, ये चारों भाषाएं जोड़ी गई। तो हमारी संविधान में भाषाओं की संख्या कितनी हो गई? 22 दोस्तों। तो याद रखिएगा आठवीं अनुसूची में है। और दोस्तों ये चारों विकल्प को गौर से देखिए, दूसरी अनुसूची में क्या है? दूसरी अनुसूची पदाधिकारियों के वेतन और भत्तों का वर्णन करता है। ओके, अगला चौथी अनुसूची में दोस्तों क्या है आपका? चौथी अनुसूची है जो कहता है राज्यसभा सीटों का वितरण, सीटों का सीटों का आवंटन, जो अपर हाउस है राज्यसभा, उसकी सीटें किस राज्य में कितनी होंगी, ये उल्लेख है अनुसूची नंबर चार में। अगला दोस्तों छठवीं अनुसूची, छठवीं अनुसूची कहती है दोस्तों असम मीन्स अमेत्रिमी, अमेत्रिमी। ये दोस्तों चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। चारों राज्यों की जनजाति क्षेत्रों का वर्णन है अनुसूची नंबर छः में। तो दोस्तों चारों विकल्प ध्यान से रट लीजिएगा। क्लियर? अगला दोस्तों क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है ग्यारहवां। मित्रों इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में जाइएगा जल्दी से और आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? आठ मार्च, आठ मार्च को, पाँच जून को, इक्कीस मार्च को या एक जुलाई को? तो दोस्तों चार विकल्पों में से जो आपको सही लगे वो कमेंट बॉक्स में जाइएगा और इसका आंसर जल्दी से दीजिए, और मैं इसका आंसर कल बताऊंगा अगले प्रैक्टिस सेट में। मित्रों एक जानकारी, आपके तैंतालीस पार्ट बन चुके हैं UPTET ईवीएस के। दोस्तों उन्हें जाकर के आप देख लीजिए, प्लेलिस्ट में पड़े होंगे। दोस्तों ये तैंतालीस नहीं है, ये दोस्तों चवालीस पार्ट है। ये कौन सा नंबर का है दोस्तों? चवालीस। तैंतालीस इससे पहले बना चुके हैं, तो उन्हें भी जाकर के देख लीजिएगा। मित्रों ये वीडियो कैसा लगा, जानकारी कैसी रही दस क्वेश्चन की, दोस्तों बताइएगा लाइक करके। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए। मित्रों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे आपको कल की वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिल जाए, तुरंत मिल सके। दोस्तों कल आपका U P S C E R T जो बुक का पार्ट नंबर दो है, अध्याय दो, वो भी लेकर हाजिर रहूँगा और साथ में प्रैक्टिस सेट भी रहेगा अलग से। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त कर रहा हूँ। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।